पापा, प्लीज हमें माफ कर दीजे हम जानते हैं कि आज हमने मा को तकलीफ पहुचा है उनके भरोसे और स्वाब इमान को ठीस पहुचाया लेकिन हम करते भी क्या पापा मा की खुशी के सामने हम हमारे खुण से मूँ थोड़ी ना मोर सकते है मोहित हमारा बच्चा है हमारा खुण है, हमारा बेटा है तो हमारी जिम्मिदारी हुए ना ये पापा कि हम उनका ख्याल रखे तो आपबदाए हम कैसे उनके साथ मूँ मोड ली सही करह में मोहित की जम्मिदारी उसे पलला जार देना गलत लेकिन शेफ एक को इंसाफ देने के ने हम दूसरे के साथ ना इंसाफी तो नहीं कर सकते हैं अगर आप अपने बेटे मोहित के लिए बहर तो रागव भी तो अपने होने वाले बच्ची के लिए equally बहर हैं तो फैर आप सही और रागव गलत यह क्यों सुरिली प्लीज, हमें रागव के साथ कंपेर मत कीजे, वो गलत है, बिल्खुल गलत, बाद बाद पे बटवारा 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 एसी उच्छी बाते करने से पहले वो एक बास सोच कुनी लेता, तुम ही बताओ, क्या हम रागव या उसके बच्चे का हक चीनेंगे, हा कि आज जो उने ने बात किये है, वो बिल्कुल हद पार करने वाली बात कर दी, सारा किया कराया उस सुरिरी का ही है, मिडर क्लास वाली अपरिंगी है न उसकी, इसलिए, दूसरों के मामले में दखल देना, और घर में लड़ाई करवाना फेवरिट काम है उसका, सही कह रही कि अपरिंगी है, भाभी ने जो किया है उसका जवाब हम जरूर देंगे, चुप नहीं बैठने वाले हम लुदा भाभी या प्ली शान तो जाहिए ना, चुटे है ना, आप अपनी हद में रहेंगे, समझे है जाहिए या से, क्या समझाएंगे आप जिस दिन आपकी खुट की फैमिली होगी और जिस दिन इस घर में आपकी और अवकाद जीरो हो जाएगी तब आपको हमारी हालत समझ में आईगी, अब और नहीं सह सकते हैं, हम अपनी इस फैमिली के लिए उस फैमिली से लड़ने को तयार हैं लेखा जो बात अधूरी रह गई थी ना, वो अब पूरी होगी, इतनी आसानी से अपना हिस्सा जाने नहीं दिनी २यो हम रागफ से कोई बात नि करना चाहते हैं बिल्कुल सही कह रहह Nicole रही है मैं तो कहती हो बिल्कुल बात नि करना चाही है शिफ बात करना तो दू कर भादे शओर वो तुम्हारे अटेंशन में डेजर्व नहीं करना यह तुम क्या कह रहिया अब देखो, हम दोनों मोहित और हमारे आने वाले चैम को लेकर इतना ज़्यादा बिजी है अपनी तो चलाते हैं हमेशा किसी की सुनते का है याद अब बच्पन में भी ये करो ये मत करो यहां मत खेलो गिरजा होगे हमारी तो वैसे भी नहीं सुनते थे और सच पूछे ना हम तो सिर्मा की हामे आमेलाते हैं हमें भी कुछ खास पसंद नी है शेफ भाई एक नंबर के तानः शाया हैं तानः शाह हमारी सब की जिन्दगी को नर्ख बना दी है लौपिट्साम ये क्या बकवाश किए जा रहे हैं हमारी भाई हमारी बच्कानी बाते क्यों नहीं मानते थे अरे उन्हें फिक्र थी हमारी आपका हमारा बच्पन ना खराब हो इसलिए अपना और आप उनकी केर उनके ताइम को टानाशा कहे रहे हैं। इस नोट दन साम। देखो सुर्ली जैसा तुम सोच रही हो वैसा बिल्कुल भी नहीं है वो अमारी छोटे भाई है। थोड़े गुश से में रहते हैं इसलिए हम थोड़े से प्रोटेक्टेव हैं उनको लेकर बागी ऐसा कुछ भी नहीं है। आप ऐसा सोच भी कैसे सकते हैं। अरे हम जो भी कर रहे हैं लड़ रहे हैं वो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं। पर है तो हो आमारे बड़े भाई ना। आपके भी। देखा। खाता ना कि थोड़े से गुश सेल है रागफ। लेकिन उनके इसी गुश से के वज़ा से उनकी दिल में कोई मेल नहीं होता। शीशे की तरह साफ है उनका दिल। जो दिल में है वही जबान पर है। गुश से में चाहे कुछ भी कह गया हो। लेकिन हम जानते हैं कि वह हम पर पूरा भरुसा रखते हैं। उनके पता है कि उनके सर पर पिता का साया नहीं है। लेकिन पिता जैसे बड़े भाई का सरमाया जरूर है। थोड़े से गुस्तेल में हमेशा रहते हैं लेकर वो अच्छी तरह से जानते हैं कि हम उनसे बहुत प्यार करते हैं यही तो हम आपसे थोड़ी देर पहले कह रहे थे विया झाल आपसे बहुत हैं झाल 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 करता है फ्रेंस प्रॉब। थे खुला प्रॉब। और है इसे हम प्रॉब। तरॉब। मा, जब हमसे कोई गलती हो जाती तो थोड़ी सी डाठा और खेर सारा प्यार हम इसी दे रास्ते पर ले आता मा, अगर आप चाहती हैं तो आज आज आप हमें डाठी हैं, बहुत डाठी हैं, लेकिन प्लीज हमें माफ कर दीजे बच्पन में महसूम गलतियां किया करते थे, आमा, बड़े-बड़े गुना नहीं अब हमारे पास आपको देने के लिए कुछ नहीं न डांट, न प्यार माप, मामे जानती हो मैं गलत हूँ, यह भी जानती हो कि मैंने आपको बहुत हुट किया बता है माप, अमी मा से क्या कहती है, कि जब मा दुखी होती है और वो रोती है न, तो भगबान जी के आखे भी नम हो जाती है मैं आपको हुट नहीं करना चाहती थी माम, I'm very sorry और मैं इंगे भी जानती हूँ कि आप सिर्फ मेरा भला चाहती है, फिर इलिए अच्छा सोचती है एक बात का हूँ आपसे, हमें सबको एक मौका तो देना चाहिए न, था कि जो पहले हुआ, वो फिर से ना हो ट्रस्ट कनना चाहिए न माह, हम सबको दिल के दर्वाजे खोलने होगे और मैं जानती हूँ कि मोहित ने भी आपके दिल में अपने लिए जगा बना ली शेफ बहुत प्यार करते हैं अपने बेटे से, उनकी तो जान बसती है मोहित में आपने तो खुद देखा है न, कि शेफ कितने बेचयन हो जाते हैं मोहित के बिना यहाँ भी नमबर फान देखिये, आपकी मा को भरभर के मक्खन लगा रहे हैं इन दोनों कहिए, अब कौन सा फर्मान सुनाने आया है आप इस बार प्रॉपटी की पेपर्स तैयार करवा कर तो नहीं लाए हैं आप माह हमारी सबसे बड़ी प्रॉपटी तो आप है हमारा है ही क्या आज तक सब कुछ आपी से तो मांगा है और अब भी मांगनी ही आया है माँ आपकी माफी प्लीज माँ, आम सॉरी हम जानते हैं कि आप प्यार और मेहनत से इस एम्पायर को संभाला है पता नहीं हमें क्या हो गया था, इसे बातने की अम सूच भी कैसे सकते हैं माम ओ माह आपने हमें इतना लट क्यूं दिया कि हम हम अपने गुस्षे पर अपर कंटरोल ही नी कर सकते हैं प्लीज मा, माफ कर दीजिया हमें. सुबे का भूला अगर शाम को वापस आ जाए, तो उसे भूला नहीं कहते. पर रागव, याद रखिये, बार बार भूलने की आदत इनसान को गलत रास्ते पे ले जाती है. मा, प्लीज, हम आपको परेशान नहीं करना चाहते थे. यह जो कुछ भी हुआ उसमें... गलती समझ में आ जाए, तो बार बार उसकी बात नहीं करते. जो हुआ सो हुआ, जाने दीजिये. हमारी शान, हमारी आन, हमारा मान है आप. जाने आन, हमारी आन, हमारी जाता है. रागफ, हम बहुत खुशी है कि आप देखिये, मा के सामने कही बातों को सीरिस्ली मत लीजे भाई, हम तो बस उनकी तकलीफ थोड़ी कम करना चाहते थे बहुत कुछ जेल रही है वो आज कल पर, कम से कम हम तो उन्हें थोड़ी बहुत कुछी दे सकते हैं खाव पर अगर मरम नागाय जाए तो वो नासूर बन जाता है नासूर को ठीक करना इतना असान नहीं होता भाई लेकन रागफ, हम ने की अखिया क्या है रागफ चांदनी रात है और वो शिव के साथ है अजय है जिसने बटवारे की प्रोब्लम भी सॉल्ड कर दे सुरील और बहुत जल्दी मोहित की भी प्रोब्लम बहुत कर देगे तो तो मोहित को तो हक मिल जाएगा, अब आब यू यू मैमान से महजबन बने का रात, I don't think that's possible क्योंकि मोहित की जिम्हित की जिम्हदारी तो वो दोनों ठा लेंगे वगर तुम्हारे इस महल के दर्वाजे हमेशा, हमेशा के लिए बने इस महल के दर्वाजे भी और शिव के दिल के दर्वाजे भी और महल के लोग ऐसे हैं तो दूद में जो मक्ही होती हैं यू निकाल के और यू फेख देंगे इस दों लाइक यू सेरिसली याद रखो रोशनी इस सुरी ली बहुत शाथते रहा दो यू यू अवरी कैफ़ु यू प्ले गेम कैफ़ुली मेरी साधिषे काफी साधिषे पर पानी फेर लिया उसने और तो और ये बटवारे का बॉम भी डिफ्यूज कर लिया उसने अब ये सब करने के बाद तुम क्या चीज़ लो अगर मोहित और शिव चाहिए एक साथ तो शिव और सुरी ली को अलग करना होगा और शुरी को अलग करना होगा और शुर्ण को बहुत स्ट्रॉंग है उन दोनों का बॉन है इतनी आसानी से नहीं टुटेगा क्योंकि हbert कektुंकि घुक्या अब तुम चाहिए जो झाहती हो कि अभ तुम भीजें युट झाहती हो कि जी须ना श्यामदा शॉर्ण को कि चलेको बधराह मुझे वह उन मिलेगा जो मैं चाहता हूँ आप एक बात बताई अज ना तो मेरा है अप्पी बर्द देख है और ना ही है अप्पी बर्द आनिवर्सरी So what are we celebrating in here? तुम? तुम किसी occasion से कमनी हो था हमारे ले हैं हमारे संदिगे का सब से खुबसर दवार अज का यह celebration हमारी जान की शालम है तुमने हमसे शादी की हमारे महल को अपने प्यार से घर बनाया और आज इस तरह से तुमने मा के दिल में ज्छाख कर उनका तरस समझा जिस तरह से उनने संभाला हमारे अटीद को अपनाया, हमारे बच्चे को हमसे दूर होने से रोका उसके लिए थाइंगिया तुम्हारे बहुत हैं अपर अपने पहले हमेशा फरीवार के बारे में सोचा है अगर हमारे सौदल भी होते थे तो भगवान कसा है सब के सब तुम्हारे होते हैं नहीं बबा, सौह दिल समालना बहुत मुश्किन है एक काफे है, है की नहीं? मैंसे सच कहूँ आप हमेशा मेरी जिन्दगी में सिर्व रोशनी यह लाते हैं जो कुछ भी होता है वहाँ आपके प्यार की वज़े से मेरी जिन्दगी में कभी अंधेरा नहीं नहीं दे थे हमारे यह जो परिवारे लग उसमें थोड़ा सा एगो और गलत फ्मी का भूल चम गया था मैं बस आपके प्यार के सहारे उसे मिटाने की कोशिश कर रही हूँ और एक बात करहा हूँ और एक बात करहा हूँ I know श्रागफ थोड़ास अपसेट है गुस्से में है नाराज है लेकिन सच तो यह है शेफ कि आप सब के सीने में न सिर्व एकी दिल धरबता है जाहिए कुछ भी हो जाए आप लोगना एक दूसरे से बहुत प्यार करते है And trust me when I say this जब जरूप पड़े किना तो आपका यह भाई सबसे पहले हम दोनों के लिए खरा रहे हूँ Mark my words Kirmia, असानी से तुम इतनी बड़ी बड़ी प्रोल्म्स को सॉल कर लेती है क्या कुछ आप मुझे अपना फेरी जो बलातूं प्रोब्लम का सल्योशन तो होना चाहिए है कि नहीं पापा बारुट प्रोब्लम को कि मैं पिर आपकाय करें, कि पर आपकाय का आपकान कुछा अग्त। झाल झाल